नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में जो Online Gaming है, Online Gaming की जो मार्केट है, उसको अब सरकार जो वो रेगुलेट करने जा रही है। तो अब रेगुलेट कैसे करेगी, कैसे कैसे तरीके जो हैं वो इसको रेगुलेट करने के जो हैं वो सरकार लेके सामने आ रही है, रेगुलेट करने की ज़रूरत क्यों आ पड़ी, इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करेंगे। साथ ही साथ हम जानेंगे कि भारत के अंदर जो Online Gaming industry है वो कितनी बड़ी हो गई और आने वाले टाइम में इसकी कितनी ग्रोथ हमें देखने को मिलने वाली है। तो इन तमाम बातों को बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। देखिए, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, MeitY यानी कि जो इसकी फुल फॉर्म है ministry of electronics and information technology, उन्होंने एक टास्क फोर्स बनाया था। टास्क फोर्स मतलब कि एक ऐसा संग, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन समझ लीजिए, या एक कुछ लोगों की एक टीम बनाई थी जो ये चेक करेंगी कि भारत में जो Online Gaming है उसको रेगुलेट कैसे किया जाए। और इस टास्क फोर्स ने कुछ सिफारिशें जो हैं वो दी हैं कि भाई भारत के अंदर जो ये Online Gaming Market है इसको रेगुलेट कैसे किया जाए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम जानते हैं कि जो टास्क फोर्स है उसने क्या-क्या सिफारिशें दी हैं। Online Gaming को अगर रेगुलेट करना है तो इन्होंने कहा एक सेंटर लेवल के ऊपर एक लॉ बनाना होगा। देखिए, जो Online Gaming के लिए केंद्रीय स्तर पर एक लॉ को बहुत ज्यादा जरूरी है बनाना, और उन गेम को इसके अंदर डाला जाए जिनमें वास्तविक धन यानी रियल मनी उसके अंदर आती है। जहां पर हम फ्री गेम ऑफ स्किल की अगर बात करते हैं, इस तरीके की गेम है जैसे इंक्लूडिंग जिसके अंदर ई स्पोर्ट्स आ जाते हैं, ऑनलाइन फैंटेसी स्पोर्ट्स कंटेस्ट आ जाते हैं, ऑनलाइन आपने जैसे सुना होगा ना एमपीएल करके आता है जैसे, तो ड्रीम इलेवन करके आ जाता है जहां पर, और जो कार्ड गेम होती हैं जहां पर मनी आ जाती है, जहां पर पैसे की बात आ जाती है, तो उन जो इन तरीके की जो गेमिंग है उनको कहा गया है इनको रेगुलेट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और साथ ही साथ इस टास्क फोर्स ने बोला है जहां पर अगर रियल मनी नहीं है यानी वास्तविक धन है ही नहीं, आप कैजुअल अगर गेम की बात कर रहे हैं तो उनको इन नियमों से बाहर रखा जाएगा। आप बोलेंगे कि इनको कैसे रेगुलेट करें, देखिए अभी इन्होंने बताया है कि ये जो गेम है इनको अगर रेगुलेट करना है जहां पर एक्चुअल की मनी की बात आ जाती है, यहाँ पर यानी कि वास्तविक धन अगर वहां पर लगाया जा रहा है तो उनको वहां पर क्या-क्या चीजें करनी होंगी, उनके लिए कुछ नियम लाए जाएंगे, और जिनमें वास्तविक धन है नहीं तो उनको यहाँ पर हटाया जाएगा, उनको वो सब नियमों का पालन करने की जरूरत नहीं है। कब तक जरूरत नहीं है भाई, जिनमें अगर वास्तविक धन नहीं है भाई उनके उपयोगकर्ता यानी कि जो उनके नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स हैं वो बहुत कम हैं, उनकी संख्या ज्यादा नहीं है, तो उनको इस दायरे से बाहर रखा जाएगा, उनको नियमों का पालन करने की जरूरत नहीं है। अब इसके अलावा उन्होंने बोला है कि Online Gaming हेतु क्या-क्या नियम जो है वो बनाए जाएं। देखिए, इस इसने जो है ऑनलाइन गेमिंग जो इंडस्ट्री है हमारे देश में, वहां पर एक रेगुलेटरी बॉडी बनाने की बात बोली है कि भाई इन ऑनलाइन गेमिंग को हमें अगर रेगुलेट करना है तो एक ऑनलाइन एक रेगुलेटरी बॉडी हमें हमारे पास होनी चाहिए। ये जो बॉडी है वो ये डिसाइड करेगी एक कौशल और एक चांस, मतलब कि एक स्किल और चांस वाली गेम कौन-कौन सी है, उनको उनके अकॉर्डिंग जो है वो सर्टिफाई करेगी ताकि जो वहां पर उनके ऊपर नियम जो है वो लागू किए जा सके। देखिए, एक गेम जो होती है वो एक स्किल के ऊपर खेली जाती है और एक चांस के ऊपर खेली जाती है। स्किल, स्किल क्या होती है, जैसे कि आप अगर कोई गेम खेल रहे हैं, जैसे कि आपने पबजी सुना होगा, अब तो फिलहाल जो है वो गेम भारत जो है वो भारत के अंदर ये सब चीजें चलती नहीं है। अब यहाँ पर काफी ऐसे हमने देखे होंगे खिलाड़ी या फिर कहेंगे खिलाड़ी जो खेलते हैं इस तरीके की गेम को, तो वो बहुत जल्दी जल्दी जो है वो अपनी गेम को इम्प्रूव करते हैं, लोगों को वहां पर किल कर देते हैं, मतलब कि जैसे उसमें अंदर करैक्टर दिखाए जाते हैं। तो जैसे पबजी के अंदर में देखने को मिला, वो अपने आप को प्रो गेमर्स कहना स्टार्ट कर देते हैं क्योंकि उनको बहुत अच्छे से गेम खेलनी आती है, तो वो उनकी स्किल के ऊपर होती है। लेकिन अगर मैं वहीं अगर कार्ड्स की अगर मैं बात करता हूं तो कार्ड्स जो हैं वो वहां पर उसमें स्किल नहीं, उसमें चांस आते हैं। अगर अभी आपका लक अच्छा हुआ तो आपके पास कार्ड्स जो हैं वो अच्छे आ जाएंगे। सेम टू सेम जो एमपीएल होते हैं, अगर आप उसमें, उन्होंने तो बोला कि ये जो गेम है वो हमारी गेम ऑफ स्किल है, लेकिन एक्चुअल अगर देखा जाए तो अगर आप किसी खिलाड़ी को, अगर आप कोई टीम बना रहे हो तो उस टीम में आपने किसी खिलाड़ी के ऊपर दाम लगाया है, मतलब ऐसे ही तो होता है कि आपने एक खिलाड़ी को चूज किया, उस खिलाड़ी के ऊपर कुछ नंबर जो है आपने डिसाइड कर दिया कि वो नंबर आपको ला कर देगा, आपने उसको अगर कैप्टन बनाया एमपीएल ड्रीम इलेवन के अंदर, तो ऐसा ही होता है ना। तो अगर वो नहीं चला, भाई उसकी हालत खराब है या फिर उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं, वो तो एक तरीके का चांस ही हो गया ना, लक ही वहां पर बोला जाता है, लेकिन उसको कहीं ना कहीं गेम ऑफ स्किल भी कहा जाता है। तो आई होप सो आप लोगों को गेम ऑफ स्किल और गेम ऑफ चांस में फर्क समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर भी लिखा हुआ है कि ये गेम ऑफ स्किल जो होती है वो बेस्ड, जो बेस्ड होती है वो मेनली मेंटल और फिजिकल लेवल के एक्सपर्टाइज पर होता है कि एक प्लेयर जो है उसकी हालत बहुत अच्छी है, वो फिजिकली फिट है, मतलब कि आपकी बात हो रही है कि अगर आप वो गेम खेल रहे हैं, आपकी, आपकी मतलब हालत बहुत अच्छी है, आप मेंटली फिट हैं, फिजिकली फिट हैं, तो आप अपनी उस स्किल को यूज करते हुए कि हाँ मुझे इस तरीके से चीजों को खेलना चाहिए, आपका वहां पर चांस नहीं लगा, जैसे पबजी हो गया। और गेम ऑफ चांस में क्या होता है, ये होता है कि वही आप रैंडम फैक्टर वहां पे डिसाइड करते हैं आपकी जीत को। हाँ, उसमें स्किल चाहिए होती है। अभी आपने जैसे मैंने कहा कि एमपीएल होगी जिसके अंदर आप खिलाड़ी सेलेक्ट करते हैं, अब एक ऐसा बंदा जिसको एमपीएल के बारे में कुछ नहीं पता, जिसको क्रिकेट के बारे में कुछ नहीं पता, वो तो तुक्के से डिसाइड करेगा। लेकिन एक ऐसा बंदा जिसको क्रिकेट के बारे में काफी सारी नॉलेज है, लेकिन वहां पर स्किल तो काम की, but at the same time वहां पर जो चांस है वो ज्यादा, मतलब वहां पर, अ, उसके फैक्टर ज्यादा होंगे चांस के भाई जीतने के। अगर उसका चांस अच्छा हुआ तो उसके चुने हुए खिलाड़ी जीत जाएंगे। लेकिन एट द सेम टाइम अगर कोई भोंदू प्लेयर जिसने एमपीएल के अंदर अपने कोई खिलाड़ी को सिलेक्ट किया, अब उसे तो नहीं पता था ना क्रिकेट में कौन अच्छा खेल रहा है, कौन बुरा खेल रहा है, किसकी परफॉर्मेंस पे उसे दाम लगाना चाहिए, लेकिन उसका लक अच्छा था, उसके चांस अच्छे थे, तो भाई उसने ऐसे खिलाड़ी को चुन कर, चूज कर लिया और उसने ऐसी टीम बना दी, भाई उसकी टीम जो वो जीत गई। तो वहां पर चांस जो है वो ज्यादा मतलब कि हावी रहता है स्किल के ऊपर। तो एक ही हो गया इसने।
फिर इन्होंने कहा है इस रेगुलेटरी बॉडी या फिर कहेंगे जो टास्क फोर्स है, इन्होंने कहा है कि एक three tier dispute resolution mechanism बनाना होगा। ये थ्री टायर रिजोल्यूशन मैकेनिज्म क्या है? देखिए मैंने कुछ टाइम पहले Information Technology रूल 2021 पढ़ाया था, जिसके अंदर बोला गया था कि जो ये आपके ट्विटर हो गए, फेसबुक हो गई, इंस्टा हो गई या ओटीटी प्लेटफॉर्म हो गए, तो इन सब लोगों को या फिर इन सब प्लेटफॉर्म को, ऑनलाइन सोशल मीडिया को, इनको क्या करना होगा, अपने वहां पर कुछ ऑफिसर्स बिठाने होंगे जो शिकायत को, जो शिकायत का निवारण करेंगे, इन सब चीजों को करना होगा। जो ऑनलाइन ये रूल लाए गए थे हमारे देश के अंदर। एट द सेम टाइम अभी क्या हुआ है कि इन्हीं रूल्स को कहा गया है कि इन Online Gaming के ऊपर लागू कर दीजिए। ये रूल क्या कहते हैं कि आपको तीन स्तरीय तीन स्तरीय काम करना होगा, रिजोल्यूशन मैकेनिज्म लेने लेके आना होगा। मतलब क्या होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल एक ग्रीवियंस रिड्रेसल सिस्टम लाना होगा, मतलब कि एक शिकायत निवारक प्रणाली लेके आनी होगी, एक ऐसा आपको टीम बिठानी होगी, अगर किसी ने शिकायत की उस शिकायत को वो सुने और उसको रिजोल्व करें, उसको कुछ दिनों के अंदर उसको रिजोल्व करें। फिर इसके बाद बोला गया यहां पर एक सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी बनानी होगी इंडस्ट्री के द्वारा, यानी कि जो Online Gaming है उसको खुद के द्वारा एक रेगुलेटरी बॉडी बनानी होगी। अगर इनके द्वारा अगर वो चीजें हल नहीं हो रही है तो ये बॉडी जो है वो इस क्या करेगी, उस शिकायत को सोल्व करेगी। फिर यहां पर क्या होगा, सरकार की नेतृत्व में एक कमेटी भी बनाई जाएगी। ये सारी चीजें जो है वो की जाएंगी। अगर वो कोई गेम जो है वो अगर इस टास्क फोर्स ने बोला इस गेम को लेकर आए और जो भी गवर्नमेंट जो वो डिसाइड करती है, फॉर एग्जाम्पल आने वाले टाइम में एक्स वाई जेड जो है इस गेम को जो है ऐसी चीज के अंदर डाल दिया गया कि हाँ इसके ऊपर रेगुलेशन की बहुत ज्यादा जरूरत है, इस, तो इस एक्स वाई जेड गेम को ये सारी चीजें करनी होंगी। फिर यहां पर एक कानूनी इकाई के रूप में Online Gaming प्लेटफॉर्म, <clears throat> देखिए भारतीय उपयोगकर्ता को रियल मनी ऑनलाइन गेम की पेशकश करने वाले किसी भी Online Gaming प्लेटफॉर्म को भारतीय कानून यानी इंडियन लॉ के तहत उसको अपने अपने आप को रजिस्टर कराना होगा। साथ ही साथ ये जो भी प्लेटफॉर्म है उनको रिपोर्टिंग एंटिटीज के तहत माना जाएगा। यहां पर कि, किसके तहत माना जाएगा, preventing of money laundering act 2002। भाई यहां पर पैसा कैसे आ रहा है, इन सब चीजों को वहां पर अपनी सारी रिपोर्ट इनको देनी होगी भारत सरकार को कि भाई इन जब ये जो सारे के सारे जो प्लेटफॉर्म है, वित्तीय खुफिया इकाई भारत को संदिग्ध लेन देन की रिपोर्ट करने की भी आवश्यकता होगी। इसके अलावा अगर हम बात करें कि भाई जो अलग अलग मिनिस्ट्री हैं वो कैसे इन सब डिपार्टमेंट को हैंडल करेंगे। फॉर एग्जाम्पल जो MeitY है, ministry of information and technology, ये कैसे काम करेगी, इन्होंने कहा है भाई इनको अलग काम दे दो। एक हमारे देश के अंदर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री है, इसको अलग काम दे दो। फिर हमारे पास आती है कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री, इसको अलग काम दे दो। तो ये कैसे अलग काम देंगे, तो MeitY है जो ये क्या काम करेगी, ई स्पोर्ट्स ट्रेनिंग को छोड़कर जो Online Gaming है उसको रेगुलेट करने के लिए एक नोडल मंत्रालय के रूप में कार्य कर सकते हैं, जिसका नेतृत्व क्या कौन करेगा, खेल विभाग कर सकते हैं। और MeitY के द्वारा रेगुलेट जो ये रेगुलेट करने के दायरे में Online Gaming यानी कि Game of skill को शामिल होने चाहिए। भाई Game of skill के ऊपर ही सब चीजें जो हैं, भाई आप कह के क्या कह रहे हो, एमपीएल है एक्चुअल में जो है हमारे देश में ये जो आप देखते हो ना कि अगर आप किसी को अपने घर में बुलाकर सट्टा खिलवा रहे हो, जुआ खिलवा रहे हो, तो वो इलीगल है। तो एक तरीके से एमपीएल जो है, एमपीएल हो गई या ड्रीम इलेवन हो गई, ये काम तो वही कर रहे हैं। ये सट्टा हो गया, ये गेम, ये या फिर जुआ हो गया, वो इलीगल क्यों है? क्योंकि ये सारी की सारी चीज़ें जो चांस के ऊपर डिपेंड करती हैं। तो ये जो चीज़ें हमारे देश में चलती नहीं है। एमपीएल जो है वो इसने इन्होंने क्या कहकर अपने आप को रजिस्टर करवा रखा है, ये कहा है कि हम तो Game of skill के अंदर आते हैं कि भाई अगर हमारे अंदर आपको किसी को अगर रुपए कमाने हैं तो आपके पास गेम स्किल होनी चाहिए, आपको खिलाड़ी की पहचान होनी चाहिए। तो ये एमपीएल होगी, ड्रीम इलेवन होगी, ये सब चीजें ऐसे बोलती हैं। तो कहा गया है कि Game of skill को जो है वो इन रेगुलेटरी रेगुलेटर के अंदर लेके आना चाहिए और इनको इन सब चीजों के ऊपर नियम बनाने चाहिए जो टास्क फोर्स के द्वारा बोले गए हैं। अब टास्क फोर्स की सिफारिशों के अनुसार जो ऑनलाइन सट्टेबाजी और जुए की प्रकृति के जो चांस के अंदर आते हैं उनके अंदर क्या है कि ऐसे मुद्दों को इस दायरे के बाहर रखा जाना चाहिए। और यहाँ पर देखिए इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री होगी, इसके द्वारा क्या क्या किया जाना चाहिए, ऑनलाइन गेमिंग के कुछ अन्य पहलुओं जैसे वहां पर विज्ञापन कैसा आ रहा है, उसका सामग्री वर्गीकरण से संबंधित जो एथिक्स हैं, इन सब को सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा जो है वो रेगुलेट किया जाना चाहिए। विज्ञापन कैसे दिखाए जा रहे हैं, कोड ऑफ एथिक्स कैसे हैं उसके, उन सबको रेगुलेट करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। उपभोक्ता मामले मंत्रालय द्वारा विनियमन, कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री के द्वारा क्या किया जाना चाहिए। देखिए कंज्यूमर अफेयर मिनिस्ट्री के द्वारा ये सब चीजें देखनी चाहिए कि जो ट्रेड जो है वैसा किया जा रहा है वो अनफेयर ना हो, यानी कि सब चीजें जो है वहां पर सही ढंग से हो रही हो, ये सब चीजें जो है इसके द्वारा की जानी चाहिए। फिर अगर हम बात करें कि एक सेंटर लेवल के ऊपर लॉ की क्या जरूरत है, क्या एक जो स्टेट है हमारे देश के अंदर वो क्या लॉ नहीं बना बना सकते हैं? देखिए ऑनलाइन गेमिंग जो है वो एक तरीके से राज्य विषयक है। देखिए आपने सुना होगा कि हमारे देश में तीन सूचियां, आपने सुना होगा राज्य राज्य सूची, समवर्ती सूची और केंद्र सूची। तो राज्य सूची के अंदर जो है वो ऑनलाइन गेमिंग का विषय आता है। तो ऑनलाइन गेमिंग का विषय जो है वो राज्य सूची के अंदर आता है, फिर भी वो जो है इसके ऊपर लॉ क्यों नहीं बना सकती? देखिए राज्य सरकारों के अनुसार अपने राज्य के अंदर जो है वो कुछ ऐप्स या वेबसाइट को उन्हें ब्लॉक करने के नियमों को लागू करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। मान लीजिए भाई सबसे बड़ा चिंता का विषय तो यही है कि एक राज्य ने पारित कर दिया कि भाई हम जो है हमारे राज्य के अंदर इस मत मान लीजिए एक्स वाई जेड ऐप होगी या वेबसाइट होगी, इसको हम जो है ब्लॉक कर रहे हैं, इसको रेगुलेट कर रहे हैं, तो वो उस राज्य में ही लागू होगी। मान ले हरियाणा में की, पंजाब में तो नहीं हो पाई ना वो, तो वो जो वेबसाइट है या वो ऐप है वो हरियाणा में पंजाब में चल जाएगी। तो यहाँ पर सबसे बड़ा इशू तो यही निकल के आ रहा है। उसके अलावा बोला गया है कि राज्य सरकारों के पास बाहरी सट्टेबाजी वेबसाइट के लिए उनको ब्लॉक करने के जो ऑर्डर जो हैं उनको जारी करने की पावर उतनी नहीं होती जितनी केंद्र सरकार के पास होती है। तो बेटर रहेगा केंद्र सरकार ही जो है वो एक सेंटर लेवल के ऊपर एक लॉ बना दे इन सबको रेगुलेट करने के लिए।
अब एक जो सरकार है या फिर कहेंगे सेंट्रल लेवल है, उसका एक सामाजिक सरोकार भी होता है। देखिए देश में जो Online Gaming का जैसे व्यापार बढ़ रहा है या फिर उसको प्रोपोगेशन जैसे हो रहा है, प्रोलिफरेशन, प्रोलिफरेशन, प्रोलिफरेशन जैसे उसका हो रहा है, यानी जैसे जैसे वो बढ़ रही है तो उससे सामाजिक चिंताओं के ऊपर भी प्रकाश डाला गया है। सामाजिक चिंताएं कैसे? देखिए Online Gaming खेलने से लोगों को बहुत बड़ी रकम गंवाने की बहुत सारी सूचनाएं हमारे सामने आती हैं, न्यूज़ के अंदर हमें इसे सुनने को मिलता है। और जैसे ही वो अपनी ऑनलाइन के अंदर अपने पैसे गंवा देते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने कुछ टाइम पहले कर्नाटका की एक न्यूज़ सुनी थी जिसके अंदर एक बच्चे ने क्या किया था, अपने जो उसके पिता की पिता थे उनकी डेथ हुई थी, तो उनके पिता के रुपए मिले थे लगभग लगभग 20 लाख रुपए जो हैं उस परिवार को मिले थे। अब क्या होता है कि आपको पता है कि आजकल सारी चीज़ें जो हैं, ये गेम्स होगी, सब सब चीज़ें जो है वो वहाँ पर मोबाइल्स में सीधा ही अकाउंट से कनेक्टेड होती हैं। तो इस बच्चे ने अपने जो पिता को इंश्योरेंस में जो रुपए मिले हुए थे 20 लाख रुपए, वो उड़ा दिए। अब इतनी सारी चीज़ें हमें देखने को मिली थी और बहुत सारी चीज़ें जो है उत्तर प्रदेश के अंदर भी ऐसी न्यूज़ आई थी। तो इतनी बड़ी बड़ी रकम गंवाने के कारण क्या है, ऐसी न्यूज़ भी हमारे सामने आई थी कि सुसाइड की केस भी सामने आने लगी थी, लोगों के पैसे गए, उन्होंने सुसाइड कर ली, तो ये सब चीज़ें हमें भी देखने को मिल रही थी। अब ये तो होगी यहाँ पर जो बच्चे कर रहे हैं, साथ ही साथ एमपीएल ड्रीम 11 होगी, इन ऐप्स में इन जो ये तरीके की जो गेम्स होती हैं या फिर कहेंगे कि जिसके अंदर जहाँ पर पैसा कमाने की बातें कही जाती हैं, तो वहाँ पर भी बहुत सारे लोगों को लॉस होता है, जिससे वो मैंने बहुत इन चीज़ों को सुना होगा, आप भी अपने आसपास सुनिए, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे तो आपको पता चलेगा। तो किस तरीके की ये जो चीज़ें हैं वो असर डाल रही हैं सोसाइटी के ऊपर, तो यहाँ पर रेगुलेट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अब नो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क, मतलब कि हमारे देश में कोई रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है ही नहीं। देखिए इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं प्रेजेंट सिचुएशन की, तो Online Gaming कंपनियां जो हैं विभिन्न पहलुओं को नियंत्रण करने के लिए कोई भी एक रेगुलेटरी ढांचा है ही नहीं हमारे पास। जैसे कि अगर किसी को शिकायत करनी हो, अगर उसके पैसे कट गए या उसके साथ कोई धोखाधड़ी हुई हो, या फिर जो खिलाड़ी है वो गेम खेल रहा है उसकी डेटा प्राइवेसी हो गई, उससे रिलेटेड सब चीज़ें हो गई, जो उसको भ्रामक यानी कि उसको मिसलीड करने वाले जो विज्ञापन आते हैं इनके ऊपर प्रतिबंध करने के हो गए, तो ये सब चीज़ें हैं ही नहीं। तो हमारे देश में अगर जो Online Gaming है वो फुल फुल धड़ल्ले धड़ल्ले से चल रही है, तो उनको रेगुलेट किया ही नहीं जा रहा, तो वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट डाल रही है सोसाइटी के ऊपर। अब भारत में Online Gaming का जो बाजार है उसके बारे में बात करते हैं कि कितना बड़ा बाजार हो गया। देखिए अगर रिवेन्यू की अगर मैं बात करूँ ना, इंडस्ट्री की, रेवेन्यू एंड इंडस्ट्री कितनी ग्रोथ हो रही है, देखिए तो भारत में Online Gaming जो उद्योग है उसका रिवेन्यू जो है वो 2022 में 1.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर, ध्यान रखना 1.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक रहा है, होने की उम्मीद भी है। और 2025 में उम्मीद की जा रही है कि ये जो व्यापार है वो 5 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंच जाएगा। और भारत में जो ये इंडस्ट्री है इस इंडस्ट्री में 38% का इजाफा आया है। चीन में अगर मैं बात करूं इस इंडस्ट्री में, यानी Online Gaming की जो इंडस्ट्री है वो 8% बढ़ी है और अमेरिका में ये 10% बढ़ी है। भारत में कितनी परसेंट बढ़ी है? 38% बढ़ी है। और इस परसेंट के बढ़ने के कारण देखा जा रहा है कि 2024 तक इसका रेवेन्यू जो है वो एक सौ तिरपन बिलियन रुपए होने की संभावना है। तो इतनी बड़ी इंडस्ट्री बनने जा रही है। और साथ ही साथ जो यूजर्स हैं उनमें कितना इंक्रीमेंट हो रहा है वो आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि भारत के अंदर जो नए नए यूजर्स आ रहे हैं Online Gaming के अंदर, दुनिया में हम बहुत टॉप पे रह रही हैं, इतनी ज्यादा संख्या के अंदर हम बढ़ रहे हैं। 2020 में 40%, 2021 के अंदर 50% तक ये पहुंच गया है। एक रिपोर्ट आई थी Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, इस रिपोर्ट के अंदर बोला गया था कि भारत के अंदर जो लेन देन आधारित गेम के ऊपर, यानी जो गेम के अंदर आपने देखा होगा कि वर्चुअल कपड़े खरीदे जाते हैं, वर्चुअल गन जो है वो खरीदी जाती हैं, या फिर वर्चुअल मनी जो है वो खरीदी जाती है, उसका जो लेन देन था वो 26% बढ़ गया है भुगतान करने में। और भारत के अंदर जो गेमर्स हैं उनकी संख्या जो है वो 17% से बढ़कर 2020 में 80 मिलियन यानी 17% बढ़ा है। 2020 में 80 मिलियन यानी 8 करोड़ लोग थे ये खेलने वाले, 2021 में 9 करोड़ 50 लाख लोग हो गए हैं, यानी लगभग लगभग 10 करोड़ की संख्या लगा लो 2022 तक अगर हम बैठे हैं, यानी 2022 खत्म होने के कगार पर, तो 10 करोड़ लोग जो हैं वो Online Gaming के अंदर आ चुके हैं। तो सोचिए कितना रुपया जो है यहाँ पर ट्रांसफर हो रहा है, इसको रेगुलेट करने की कितनी ज्यादा जरूरत है। तो आगे की राह क्या हो सकती है? एक रोबस्ट पॉलिसी फ्रेमवर्क की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आप देखिए किस तरीके का यहाँ पर रिवेन्यू इंक्रीज हो रहा है, लोग कैसे इसके अंदर आ रहे हैं। तो एक मजबूत नीतिगत ढांचे और डिजिटल बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। संचालन की देखरेख करने, सामाजिक मुद्दों का समाधान वाली एक प्रगतिशील जो पॉलिसीज हैं उनका ड्राफ्ट करने की बहुत ज़्यादा, उनको ड्राफ्ट बनाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। स्किल या चांस के खेल को उपयुक्त रूप से वर्गीकृत करना, यानी कि भाई Game of skill कौन सी है, Game of Chance कौन सी है, इनको क्लासीफाई किया जाए और उनके अकॉर्डिंग वहां पर उनको रेगुलेट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, ताकि जो अपराध है उसको रोकने में एक सरकारी निकाय बनाया जा सके, उसको बनाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमारे देश में। और सरकार और गेमिंग कंपनियों के बीच में सहयोग होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए जो भी गेमिंग कंपनीज है वो अपने प्लेटफॉर्म पर इलीगल एक्टिविटीज़ या फिर इलीगल जो लेन देन है उसको रोकने के लिए जो गेमर्स हैं उनको एजुकेट करें, उनको केवाईसी करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यानी हम जानते हैं ना कि जैसे हम पेटीएम चलाते हैं तो केवाईसी किया जाता है कि भाई आप ही हो, आपका ऑथेंटिकेशन वहाँ पर मांगा जाता है कि भाई आप प्रूफ दीजिए कि आप फलाने नाम से हो, आपके पास क्या प्रूफ है। तो वो सारी चीज़ें जो है यहाँ पर प्रायोरिटी में रखी जानी चाहिए, ताकि जो ये Online Gaming है और सरकार जो है इनके यानी कि दोनों मिलकर सही ढंग से काम कर सके। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो टॉपिक था Online Gaming, इसको रेगुलेट कैसे किया जा रहा है, इनको तीन स्तर के ऊपर यहाँ पर रेगुलेट करने की बात की जा रही है, और जो Game of skill है, Game of Chance है, ये कैसे हैं और आगे की राह क्या हो सकती है, इन तमाम बातों को आपको बहुत अच्छे से कवर करवा दिया गया होगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ आई होगी।
समझ आई है तो ये मुझे कैसे समझा सकते हैं? बेशक वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और कमेंट सेक्शन हमेशा ओपन रहता है तो वहाँ पर आपका कोई भी डाउट है तो वहाँ पर आप लिख सकते हो कि आपको क्या चीज़ें समझ में आई, क्या नहीं आई। पीडीएफ के लिए मैं फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.